कड़ी पत्ता में बहुत मात्रा में प्रोटीन, कैल्शियम, मैगनेशियम, फॉस्फोरस, आइरन, कॉपर, विटामिन C, A, B और E पाये जाते हैं जो शरीर को विभन बिमारियों से बचाते हैं इसमें बीड़ा कोशिकां को सक्रीय करने की शमता होती है जिसकी वज़ा से इसके पत्ते पेट संबंदी रोगों में लाभकारी सिद्ध होते है इसका इस्तमाल आख और किड़नी के मरीजों के लिए फायदिमद होता है ये बालों के रूम को नया जीवन प्रदान करता है हमें इसका उप्योग सबजियों के साथ करना चाहिए जो कि बहुत ही गुणकारी होता है रोज सबर के समय खाली पेट दो थीन कड़ी पत्ते खजूर के साथ खाना चाहिए इससे शरीर में आहिरन का स्थर बहतर होगा और एनिमिया की आशन का कम होगी खासी जुखाम के वक्त कड़ी पत्ते को पानी में उबाल कर आप पी सकते हैं इसे ही ठीक हो जाता है आप इसे पीसकर या शेहत के साथ भी खा सकते हैं अगर आपकी बाल जढ रहे हैं तो कड़ी पत्ते के इस्तमाल से आपकी बाल बच जाएंगे इसमें anti-diabetic agent होता है शरीर में insulin की गतिवधी को प्रभावित करता है फाइबर की मात्रा diabetes की रोगियों के लिए फायदा पहुचाता है खास कर महिलाएं जो एनेमिया से पीरित हैं उन्हें इनका सेवन करते रहना चाहिए इसमें iron और folic acid मौजूद है पाचिन संबन्ती दिकतों में भी ये सहयक साबित होता है इसे पीस्ट कर चार्ज में मिलाकर पिया जा सकता है इसमें कारबाजोल एलकॉलोइट्स पाया जाता है जो anti-bacteria और anti-inflammatory गुण होता है ये पेट के लिए बेहद ही फायदे मन रहता है ये खून में कॉलिस्टॉल की मातरा को कम करता है साथ ही रदे की बिमारियों से भी आपको बचाता है ये लीवर को भी सरक्षित रखता है कड़ी पत्ता लीवर को oxidative stress से बचाता है किसी भी तरह के तवचा संबंदी रोग में कड़ी पत्ता फायदे मन्द है लंबे समय से अगर आप मुहासे ये अनिस समस्याओं से परिशान है तो प्रति दिन कड़ी पत्ता खाए इसका पेस्ट बना कर लगाए बालों को घना, काला और मजबूत बनाने के लिए आप इसका प्रयोग कर सकते है इसके लिए नारील के तेल में कड़ी पत्ते को उबाल कर उस तेल को बालों में लगाए और अच्छी तरह से मालिश करें